एक बीजेपी का एंपी मुझे लोकसभा में मिला बहुत सारे बीजेपी के एंपी पहले कॉंग्रेस पार्टी में हुआ करते थे यह भी कॉंग्रेस पार्टी में था छुपके मिला मुझसे मुझे दूर से देखा छुपके डर से कहता है राहूल जी आपसे बात करनी है मैंने का भाई क्या बात करनी है तुम तो बीजेपी में हो और फिर उसके चहरे पर थोड़ी सी टेंशन दिख रही थी तो मैंने पूछा सब कुछ ठीक है क्या मैंने शोचा साइद घर में कोई बिमार हो कोई दुरगटना हो गई हो मैंने पूछा सब कुछ ठीक है क्याता है नई क्या हुआ राहुल जी बीजेपी में रहे कर सहा नहीं जाता मैं हूँ बीजेपी में मकर दिल मेरा कॉंग्रेस में है तो मैंने का भई दिल तेरा कॉंग्रेस में शरीर आपका बीजेपी में मतलब दिल शरीर को कॉंग्रेस में लाने से डर रहा है यही हो सकता है मैंने कहा मन क्यों नहीं बनता हूँ आप MP हो आप मुझे हिंट दे रहे हो मन क्यों नहीं बनता कहता है राहुल जी बीजेपी में गुलामी चलती है जो उपर कहा जाता है वो बिना सोचे समझे करना पड़ता है हमारी कोई सुनता नहीं उपर से ओडर आता है मतलब जैसे पहले राजा ओडर देते थे उपर से ओडर आता है और उसका पालन करना पड़ता है अच्छा लगे ना लगे चॉइस नहीं होती आपको याद होगा हमारे जो PCC प्रेजिडन्ट है पर्टोले जी यह हैं इन्होंने प्रधान मंत्री से एक सवाल पूछ लिया था एक सवाल पूछा था किसानों के बारे में क्या सवाल था तो सिर्फ एक सवाल पूछा सवाल था जी एस्टी जो आपने लगाया उसमें किसानों का क्या हिस्सा होगा मोदी जी को सवाल अच्छा नहीं लगा पर्टोले जी आउट हो गए तो उनकी विचार धारा राजाओं की विचार धारा है किसे की सुननी नहीं और्डर उपर से आएगा आपको और्डर का पालन करना पड़ेगा नहीं किस्टव्ड़्सा घटॉड़े सुड़ेश हो ग्रा Aires लाज़े़दे के विचार धाराां रहते हो जान you डंसान यंड़ीन विच demol हечए'